नमस्ते दोस्तों, ये वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि आज के दिन हम लोगों को जो एक मोमेंटम देखने को मिल चुका है उसके पीछे का रीज़न क्या है और कल के दिन हम लोगों को किस तरीके का मोमेंटम एक्सपेक्टेड है। कल के वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ था कि यूएस मार्केट में फेडरल रिजर्व का जो पॉलिसी आ जाएगा उस पॉलिसी की वजह से मार्केट में गैप ओपनिंग पॉसिबल है। एग्जैक्टली उसी तरीके का गैप ओपनिंग हम लोगों को देखने को मिला। लेकिन गैप ओपनिंग के बाद अगर आप ओपन इंटरेस्ट का डेटा देखते हो तो वहाँ पर जो न्यूली एक्सपायरी है वो न्यू एक्सपायरी में हम लोगों को ज़्यादा कुछ अपसाइड के पोजीशन बनते हुए नहीं दिखाई दे। ये हमारे लिए एक चिंता की बात है क्योंकि मार्केट को अगर ऊपर की साइड में सस्टेन होना है तो बाईस हज़ार सौ के ऊपर हम लोगों को एक डेली कैंडल का क्लोज मिलना चाहिए, तभी जाके मार्केट दोबारा अपने लाइफ टाइम हाई को टच कर सकता है या फिर उसको ब्रेक करके ऊपर जा सकता है। अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग नहीं देता तो मार्केट दोबारा अपने प्रीवियस वाले मोमेंटम के मतलब डाउन साइड के मोमेंटम को कंटिन्यू रख सकता है। ये फिलहाल का मार्केट का साइकोलॉजी हमें यहाँ पर इंडिकेट कर रहा है। अगर हम लोग सिंगल कैंडल का एनालिसिस कर लेते हैं तो सिंगल कैंडल का एनालिसिस हमें इंडिकेट कर रहा है कि आज के दिन हम लोगों को एक कंप्लीटली दोजी कैंडल देखने को मिल चुका है। मतलब मार्केट अगर गैप अप ओपनिंग के बाद भी यहाँ पर दोजी कैंडल बनाता है तो ये कहीं ना कहीं इंडिकेट करता है कि ये जो दोजी कैंडल बन चुका है मेजॉरिटी ऑफ द लोगों का स्टॉप लॉस यहाँ पर गैप अप ओपनिंग की वजह से ट्रिगर हो गया और फिर उसके बाद हल्का सा जो अपसाइड का मोमेंटम आया था उस मोमेंटम में भी लोगों ने प्रॉफिट बुक करना प्रेफर कर लिया, उसकी वजह से मार्केट दोबारा नीचे चला आ चुका है। अभी जैसा हम लोगों ने प्रीवियस वाले सेशन में डिस्कस किया हुआ था, यहाँ पर हम लोगों को ये जो दो कैंडल है ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट कैंडल है क्योंकि इसी कैंडल ने मार्केट के प्रीवियस वाले लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक किया था और एक डाउन साइड का ब्रेकआउट दिया था और यहाँ पर एक complete change in the psychology देखने को मिल चुका था। तो मार्केट में अपसाइड का स्ट्रॉन्ग पोजीशन अगर इस लेवल के ऊपर बनता है बाईस हज़ार एक सौ के ऊपर, तभी ही मार्केट में जाके फ्रेश बाइंग हम लोगों को देखने को मिल सकती है। इन बिटवीन वाला ये जोन जो है वो कम्प्लीटली रेंज बाउंड जोन रहेगा, मतलब यहाँ पर बड़ा प्लेयर ज़्यादा कुछ पोजीशन लेने के लिए इंटरेस्टेड नहीं रहेगा। अगर कल के दिन हम लोगों को ये वाले सेशन में कुछ शूटिंग स्टार जैसा कैंडल पैटर्न बनता हुआ दिखाई देता है तो ये हमें अच्छा इंडिकेशन हो जाएगा कि आने वाले एक वीक में एक स्ट्रॉन्ग फॉल हम लोगों को देखने को मिल सकता है। अगर हम लोग डेली कैंडल की जगह पे 15 मिनट कैंडल का एनालिसिस कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि इनिशियली मार्केट ने जो अपसाइड का मोमेंटम दिखाया हुआ था, यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट के डेटा में क्लियर कट दिख रहा था कि स्टॉप लॉस के पोजीशन ट्रिगर हो रहे हैं। पिछले दो दिनों से मार्केट में यहाँ पर जितने भी लोगों ने अपने सेल के पोजीशन बनाए रहे थे वो मोस्ट ऑफ द लोगों का स्टॉप लॉस आज के दिन ट्रिगर हो गया और इनिशियली जिन्होंने भी वो बाय किया हुआ था उन्होंने इस वाले दौरान प्रॉफिट बुकिंग कर लिया है और मार्केट का पोजीशन अभी फिलहाल के लिए न्यूट्रल बन चुका है। पुट कॉल रेशो भी ज़्यादा कुछ हमें ये लोगों को इंडिकेशन नहीं दे रहा है। तो कल के दिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा निकल करके आ रहा है पहले उसको समझने की कोशिश करते हैं। ऊपर की साइड में हम लोगों को एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल जो निकल करके आ रहा है वो बाईस हज़ार पचहत्तर के जोन का बीच का निकल करके आ रहा है। ये लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि आज के दिन के मोमेंटम का अगर आप देखोगे तो majority of the profit booking इसी लेवल से स्टार्ट हुआ था। तो कल के दिन मार्केट इस लेवल के करीब जाता है तो यहाँ से एक दोबारा डाउन साइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। मार्केट का ये लेवल कल के दिन के लिए बहुत ही क्रूशियल रहेगा। इस लेवल के करीब मार्केट कितना टाइम स्पेंड करता है उसके ऊपर डिपेंड रहेगा कि मार्केट में आने वाला मोमेंटम किस तरीके से हो सकता है। यहाँ पर अगर मार्केट ज़्यादा टाइम स्पेंड करके फिर इस बाईस हज़ार पचहत्तर के लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है तो एक अपसाइड का हल्का सा मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है, जो इस वाले जोन तक मार्केट को लेके जा सकता है। इस वाले जोन में दोबारा मार्केट को यहाँ पर टाइम स्पेंड करना पड़ेगा, फिर उसके बाद नेक्स्ट डिसीजन हम लोगों को देखने को मिल सकता है। अभी डाउन साइड के मार्केट का अपॉर्चुनिटी आप लोगों को कल के दिन मिल सकता है क्या? बिल्कुल मिल सकता है, क्योंकि उस तरीके का हम लोगों को एक अच्छा खासा ट्रेंड लाइन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अगर आप इस ट्रेंड लाइन को ज्वाइन करते हो तो आपको क्लियर कट दिखाई देगा कि इस ट्रेंड लाइन को मार्केट ने मल्टीपल बार टेस्ट किया हुआ है। तो मल्टीपल बार टेस्ट होने के कारण यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन अगर डाउन साइड की तरफ ब्रेक हो जाता है तो एक अच्छा खासा मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। ये हाई प्रोबेबिलिस्टिक अपॉर्चुनिटी करके निकल करके आ रहा है। अभी यहाँ पर जो टॉप आज के दिन मार्केट में बना हुआ है, इस टॉप का साइकोलॉजी थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन रहता है कि आपको टाइम एनालिसिस किस तरीके से करते हो। कल के एनालिसिस के वीडियो में मैंने आपको एक बात क्लियर कट बताई हुई थी कि 11 बजे का जो समय रहेगा, ग्यारह बजकर दस बजे से लेकर 15 मिनट तक का समय, ये एक डिसीजिव फैक्टर हम लोगों को देखने को मिलने वाला है। LIVE MARKET में भी मैं आपको इसके बारे में अपडेट किया हुआ था। अगर अगर आज के दिन का आप मोमेंटम देखते हो तो आज के दिन के मोमेंटम में आपको क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि एग्जैक्टली ग्यारह बजे के करीब मार्केट ने टॉप, ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट के करीब मार्केट ने टॉप बनाया और फिर उसी के बाद मार्केट में हम लोगों को डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिल चुका है। अभी इसके पीछे का लॉजिक क्या है ये समझने की कोशिश करते हैं। जब भी हम लोग टाइम एनालिसिस करते हैं, टाइम एनालिसिस में हम लोगों को मल्टीपल फैक्टर कंसिडर करने पड़ते हैं। मार्केट में प्राइस एक्शन किस तरीके का बना हुआ है, पहले हम लोगों को जो एंगल मिल रहे हैं वो एंगल किस तरीके से मिल रहे हैं, और यहाँ पर जो लाइफ टाइम हाई के करीब हम लोगों को टॉप और बॉटम मिलते हैं, वो टॉप और बॉटम के बीच का हम लोगों को हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों डिस्टेंस को कंसिडर करना पड़ता है। उस हिसाब से हम लोग टाइम एनालिसिस करते हैं। अगर इसके बारे में आपको डिटेल में सीखना है तो हम लोग यहाँ पर एक फ्री लाइव सेशन रख सकते हैं। जितने लोगों को इसमें इंटरेस्ट है वीडियो को लाइक करके मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। जितना ज़्यादा लाइक आ जाएगा उतना ज़्यादा हम लोग वो जल्दी से जल्दी प्लान करने की कोशिश करेंगे। अभी देख लेते हैं कि bank nifty में हम लोगों को किस तरीके का मोमेंटम देखने को मिल रहा है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। अभी आपके सामने मैंने bank nifty का स्पॉट का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। पिछले छः सात महीने में अगर आप देखोगे तो इस तरीके का माहौल देखने को नहीं मिल चुका था। अगर आप पिछले सात दिन का कैंडल देखते हो तो आपको यहाँ पर क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि मार्केट में जो है वो मार्केट में <clears throat> कंप्लीटली दो जी टाइप का स्ट्रक्चर यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। मतलब बड़े प्लेयर जो है वो बड़े प्लेयर में कन्विक्शन की कमतरता है, मार्केट किधर जाएगा किधर नहीं जाएगा इसके बारे में उनको ही क्लियरिटी नहीं है, तो वो अपना कोई भी बड़ा पोजीशन लेने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। जब भी मार्केट एक्सट्रीम के करीब जाता है दोबारा प्रॉफिट बुकिंग हम लोगों को देखने को मिल सकता है। तो ये रेंज बाउंड मोमेंटम कब तक यहाँ पर बना रहेगा, जब तक हम लोगों को फंडामेंटली कोई बड़ा ट्रिगर नहीं मिलेगा। आइदर एक पॉजिटिव न्यूज़ मिलना चाहिए या फिर एक नेगेटिव न्यूज़ मिलना चाहिए, तभी जाके मार्केट में इस तरीके के बड़े बड़े कैंडल बनना यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। तब तक bank nifty में जो है वो ऑप्शन बायर के लिए काम करना बहुत ही मुश्किल है। अभी देख लेते हैं कि पंद्रह मिनट चार्ट के ऊपर bank nifty हम लोगों को क्या इंडिकेट कर रहा है। अभी आपके सामने मैंने पंद्रह मिनट का चार्ट लगाया हुआ है। पंद्रह मिनट के चार्ट को अगर आप ठीक से देखोगे तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि मार्केट में जो है वो पीछे लास्ट वाले जो दो घंटे थे उसमें कुछ भी ट्रेडिंग हम लोगों को देखने को नहीं मिला। कंप्लीटली रेंज बाउंड मोमेंटम देखने को मिल चुका है। मतलब आज के दिन निफ्टी में जो एक्सपायरी था वो एक्सपायरी में अगर लास्ट के दो घंटे अगर हम लोग देखते हैं बारह बजे से लेकर तीन बजे तक का ऑलमोस्ट तीन घंटे का पीरियड, तो वहाँ पर प्रीमियम डीके का प्रीमियम डीके का ही बेनिफिट लेने के लिए मार्केट को एक सीमित दायरे में यहाँ पर रखा चुका है। अभी इस सीमित दायरे में अगर कल के दिन मार्केट दोबारा ओपन हो जाता है तो आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो सकता है। वो अपॉर्चुनिटी को समझने के लिए हम लोगों को पहले क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर जो सीमित दायरे में बाजार बन चुका है वो सीमित दायरे को मार्क करके रखना पड़ेगा। अगर हम लोगों को कल के दिन इसी दौरान मार्केट ओपन होते हुए दिखाई देता है और ऊपर की साइड में छियालीस हज़ार सात सौ अड़सठ के लेवल को मार्केट ब्रेक करता है तो अपसाइड का मोमेंटम दिखा सकता है। लेकिन यहाँ पर ऊपर की साइड में हम लोगों को एक रजिस्टेंस जोन मिल रहा है, मतलब जो हम लोगों को अपसाइड का मोमेंटम मिलेगा वो थोड़ा छोटा मिलना है। इसकी आशंका को आपको मद्देनजर रखते हुए काम करना पड़ेगा। नीचे की साइड में अगर हम लोग देखते हैं तो नीचे की साइड में हम लोगों को एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलेगा forty six thousand six twenty five के नीचे। अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक करता है तो मार्केट यहाँ पर डाउन साइड का मोमेंटम दिखा सकता है और नीचे की साइड में ये गैप फिल करने के लिए आ सकता है। ये आशंका हाई प्रोबेबिलिस्टिक करके निकल के आ रही है। ऊपर की साइड में अगर हम लोग देखेंगे तो मार्केट में हम लोगों को यहाँ पर एक स्ट्रक्चर बनना चाहिए, उसी स्ट्रक्चर बनने के बाद ही हम लोग यहाँ पर डिसीजन ले सकते हैं। अगर कुछ लोग यहाँ पर इस तरीके का ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे तो ये ट्रेंड लाइन काम नहीं करेगा। कल के दिन इसको चेक करके देख लीजिए LIVE MARKET में, तो आपको समझ में नहीं आएगा कौन सा ट्रेंड लाइन काम करेगा कौन सा नहीं काम करना करेगा। इसके लिए आपको इसका पहले एंगल निकालना पड़ेगा। ये टेक्निक ऑलरेडी मैंने पुराने वाले YOUTUBE के वीडियो में सिखाया हुआ है, आप उसको जाके वहाँ पर चेक करके देख सकते हो। कल के दिन LIVE MARKET में अगर कुछ अच्छा अपॉर्चुनिटी बन जाता है तो अपने इस फ्री वाले चैनल में मैं अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए और अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.